और ये भी नहीं कहना कि तुम मेरे दूर के रिश्तेदार हो। सच सच बता देना कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो और जल्द ही मुझसे शादी करने वाले हो।
इस बार पेपर्स बहुत कठिन थे।
डैडी, पेपर कठिन नहीं थे। असल बात तो ये है कि इस बार कॉपी नहीं चली।
शादी करना ज़रूरी नहीं होता, रिश्ते निभाना ज़रूरी होता है और रिश्ते में प्यार होना भी ज़रूरी है। इस बात पर हमारी आज की कहानी है। कुछ महीनों पहले हमने अभिनेता शाहिद कपूर की माताजी नीलिमा अजीम पर वीडियो बनाई थी। उस वीडियो को आप लोगों से अच्छा प्रतिसाद मिला। इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम आज अभिनेत्री आलिया भट्ट की मां soni razdan पर वीडियो बनाने जा रहे हैं। वीडियो में हम देखेंगे कि क्यों mahesh bhatt और soni razdan शादी से पहले मुस्लिम बन गए थे। इस बात पर भी चर्चा करेंगे कि क्यों पूजा भट्ट ने सोनी को अपने मां का दर्जा नहीं दिया। साथ ही ये भी जानेंगे कि एक्टिंग का हुनर होते हुए भी soni razdan ने अभिनय क्षेत्र को क्यों छोड़ा। इन सभी सवालों के जवाब देने के लिए मैं ऋषिता लौट आई हूँ आपके अपने चैनल पर, जिसे कहते हैं biography and real life story. Soni Razdan असलियत में कश्मीरी पंडित हैं। उनका जन्म पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन के दिन इंग्लैंड में हुआ था। इस वजह से वो जन्मतः ब्रिटिश हैं। उनके पिताजी नरेंद्रनाथ राजदान मुंबई के रहिवासी थे और माताजी गर्टरूड हेल्जर ब्रिटिश थीं। शादी के बाद सोनी के माता-पिता हमेशा के लिए इंग्लैंड बस गए थे। बसने का ये भी कारण था कि नरेंद्रनाथ पेशे से आर्किटेक्ट थे और वहीं इंग्लैंड में ही उनकी पढ़ाई हुई थी। जून दो हज़ार तेईस को पिता की मृत्यु हो जाने के बाद soni razdan उन्हें याद करते हुए लिखती हैं कि वे संगीत तथा गोल्फ प्रेमी थे। soni razdan की एक बहन टीना राजदान सुपर मॉडल रह चुकी हैं और आजकल इंग्लैंड में ही रहती हैं। ब्रिटिश नागरिकता, रहन-सहन और नामी लोगों के बीच soni razdan का बचपन बीता था। कॉलेज के दिनों में उन्होंने इंग्लिश थिएटर में काम करना शुरू किया था। उसके बाद हिंदी फिल्मों में करियर बनाने के लिए वो भारत आ गई। भारत लौटने से पहले Franco Zeffirelli नामक एक मशहूर अंग्रेजी फिल्मकार ने उन्हें अपनी फिल्म में जीसस ऑफ नाजारेथ में कास्ट किया था, परंतु किसी कारणवश उन्हें वो फिल्म छोड़नी पड़ी। उसी फिल्म को आगे चलकर विश्व भर में कई सारे अवार्ड्स मिले। भारत आने के बाद soni razdan उतनी मशहूर नहीं हुई। उनकी खूबसूरती और अच्छी एक्टिंग का प्रभाव उभर कर आया नहीं। पर आपको ये बताना भी जरूरी है कि इंग्लैंड में रहने के बाद भी सोनी बहुत अच्छी हिंदी बोल लेती थी। जुबान की वजह से उन्हें कोई भी तकलीफ नहीं आई, जैसे दूसरी अभिनेत्री जाहिरा को हुई थी।
आप soni razdan की पहली फिल्म आहिस्ता आहिस्ता देखोगे तो पता चलेगा कि उन्होंने छोटा परंतु बेहद ही अच्छा किरदार निभाया था। आहिस्ता आहिस्ता उन्नीस सौ इक्यासी की सुपरहिट फिल्म थी, जिनमें कुणाल कपूर, शम्मी कपूर, नंदा, पद्मिनी कोल्हापुरे, शशिकला जैसे बड़े सितारे थे। इस फिल्म में सोनी ने शम्मी कपूर की बेटी का किरदार निभाया था। इसके अलावा पद्मिनी कोल्हापुरे को फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था। आहिस्ता आहिस्ता के बाद सोनी की अगली हिट फिल्म मंडी थी। महान फिल्मकार श्याम बेनेगल की इस सामाजिक फिल्म ने सबसे ज्यादा फिल्म फेयर अवार्ड जीतने का रिकॉर्ड भी बनाया, परंतु इस फिल्म में सोनी का योगदान उतना बड़ा नहीं था जितना बाकी अभिनेत्रियों का था। पर यह कहना सही रहेगा कि soni razdan एक अच्छी अभिनेत्री थी और उन्हें अभिनय की समझ भी थी। मंडी और आहिस्ता आहिस्ता के अलावा उन्होंने मेरी कहानी, जीवन संध्या, पार्टी, शीशे का घर, त्रिकाल इन फिल्मों में भी छोटा छोटा किरदार निभाया था, जो कि उन्नीस सौ पिचासी से पहले रिलीज हुई थी। पाँच साल गुजरने के बाद भी सोनी को कोई दमदार किरदार मिला नहीं था। ऐसे में महेश भट्ट उनके जीवन में सारांश लेकर आए। सारांश हिंदी सिनेमा की बड़ी कामयाब फिल्म साबित हुई और इसी फिल्म के लिए सोनी को बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का नॉमिनेशन भी मिला। इसके बाद बुनियाद इस टीवी सीरियल के कारण soni razdan की किस्मत पलट गई। इस सीरियल में उन्होंने सुलोचना का किरदार निभाया था। ये कहना सही होगा कि बुनियाद सीरियल के कारण soni razdan फिल्मों में सेटल हो पाई, परंतु पर्सनल मामलों की वजह से वो अभिनय से दूर हटने लगी। हुआ यूं कि सारांश की शूटिंग के वक्त सोनी और महेश भट्ट के बीच प्यार का फूल खिलने लगा था, बजाय इसके कि महेश भट्ट दो बच्चों के पिता थे। सोनी ये भी जानती थी कि परवीन बाबी के अलगाव के कारण महेश भट्ट और soni razdan की करीबियां बढ़ने का कारण ये भी था कि किरण और महेश भट्ट अलग अलग रहने लगे थे, परंतु उनका तलाक नहीं हुआ था। दोनों बच्चे पूजा और राहुल भी कभी किरण के साथ रहते थे तो कभी महेश के साथ। इस वजह से महेश भट्ट अपना परिवार स्थिर करना चाहते थे। कुछ साल अफेयर चला और दोनों ने शादी करने का बड़ा फैसला लिया। फिल्म इतिहासकार मानते हैं कि महेश भट्ट ने सोनी से शादी करने के लिए किरण को तलाक नहीं दिया था और वे देना भी नहीं चाहते थे। इसके पीछे का कारण आज भी कोई जान नहीं सका है। महेश भट्ट एक ब्राह्मण वंश के व्यक्ति थे। हिंदू मान्यताओं के अनुसार वे तलाक लिए बिना दूसरी शादी नहीं कर सकते थे। इस वजह से महेश भट्ट ने मुस्लिम धर्म अपना लिया। महेश भट्ट के साथ soni razdan ने भी अपना नाम बदलकर सकीना कर लिया। इसमें कोई दो राय नहीं था कि शुरू शुरू में किरण इस शादी से खुश नहीं थी। महेश भट्ट की पहली बेटी पूजा उस वक्त चौदह साल की थी।
वो उस उम्र में पिताजी की हरकतों को समझ सकती थी, इसलिए उन्होंने soni razdan को मां का दर्जा नहीं दिया। पर अब इस कहानी में ट्विस्ट आएगा। फिल्म इतिहासकारों के अनुसार mahesh bhatt और सोनी ने सिर्फ शादी करने के लिए मुस्लिम धर्म अपनाया था। उसके बाद वे हिंदू मान्यताओं के अनुसार जीवन जीते रहे, जैसे कि धर्मेंद्र और हेमा मालिनी ने किया था। परंतु सवाल तब उठा जब mahesh bhatt और सोनी ने अपनी दोनों बेटियों के नाम शाहीन और आलिया रखा, जो कि मुस्लिम नाम है। ऐसे में mahesh bhatt के चरित्र पर सवाल उठने लगे कि क्या वे सच में हिंदू हैं या मुस्लिम हैं। इसमें कोई शक नहीं था कि उनके परिवार में आधे मुस्लिम लोग हैं और आधे हिंदू। परवीन बाबी के कारण लोगों के मन में mahesh bhatt के लिए गलत भावनाएं बन चुकी थी। दूसरी ओर soni razdan के साथ उनकी शादी हुई और दर्शकों के सवाल गर्म होते चले गए, जिसका जवाब आज भी mahesh bhatt ने नहीं दिए हैं। खैर, soni razdan का करियर इस शादी के कारण बर्बाद हो गया। शादी के बाद उन्होंने अभिनय करना नहीं छोड़ा था, पर बतौर एक्ट्रेस उन्होंने खुद को साबित नहीं किया। घर में हमेशा लड़ाई होती थी। पूजा भट्ट भी अब जवान हो रही थी। समय के साथ सब ठीक होने लगा। पूजा और सोनी में बातें होने लगी, परंतु कहीं ना कहीं सोनी के मन में एक दुख था कि उसकी वजह से mahesh bhatt का घर टूटा है। एक दिन पूजा और सोनी कहीं जा रहे थे, तभी सोनी ने पूजा से माफी मांगी। उन्होंने ये भी कहा कि वो पछता रही हैं। तब पूजा ने समझदारी दिखाते हुए कहा कि जो हुआ उसमें उनकी कोई गलती नहीं थी। उनके माँ बाप पहले से ही अलग अलग रह रहे थे। आपको बता दूं कि पूजा भट्ट अपने पति से अलग हुई तो उसे एहसास हुआ कि शादी से ज्यादा रिश्ते बनाए रखना जरूरी है। mahesh bhatt और soni razdan का अतीत इतना बुरा होते हुए भी आज वे सब अच्छी जिंदगी जी रहे हैं, क्योंकि उन सब ने समझदारी दिखाई। समय के साथ परिवार के लोगों का गुस्सा भी शांत हो गया। soni razdan आज भी अभिनय कर रही हैं और आखिरी बार उन्होंने अपनी बेटी आलिया की फिल्म राजी में मां का किरदार निभाया था।